हेलो फ्रेंड्स, मैं सौरभ हार्दिक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार Career Update By Engineer में। तो आज जो ये हमारी क्लास है ये हमारी welder की एमसीक्यू की क्लास होने वाली है, ठीक है। तो ये जो हमारा एमसीक्यू का जो क्वेश्चन चलेगा, जो भी क्लास है ये हमारी बराबर इसी टाइम में चलेगी, पर डे एक बजे लाइव होगी, ठीक है ना। तो सभी लोग जुड़ने की कोशिश करेंगे सही से, ठीक है ना। तो आज जो हमारी क्लास है, तो आज हमारी जो है ये क्लास नंबर फर्स्ट है, ठीक है। welder की जो हमारा एमसीक्यू चल रहा है क्लास नंबर फर्स्ट है। और ये जो एमसीक्यू है ये RRB ALP हो गया, Technician, Technician हो गया, और जो भी हमारे वन डे एग्जाम होते हैं, ठीक है ना, जो भी ऑल वन डे एग्जाम होता है उनके लिए क्या है कि ऑल वन डे एग्जाम के लिए हमारा ये क्या है, ऑल वन डे एग्जाम जो भी होते हैं उनके लिए हमारा क्या होगा, ये जो हमारा क्लास चल रहा है ना एमसीक्यू का, ये उसके लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। ऑल वन डे एग्जाम, ठीक है ना, ऑल वन डे एग्जाम्स के लिए क्या होगा, ये हेल्पफुल होगा जो ये हमारी क्लास चल रही है, ठीक है। तो इसमें क्या कराएंगे हम लोग, एमसीक्यू, वो भी कौन से, जो with previous year question, previous year question के साथ भी एमसीक्यू कराए जाएंगे और कुछ नए एमसीक्यू भी कराए जाएंगे जो मतलब कि आगे चल के मतलब बन सकते हैं। इस तरह से क्या होगा, एमसीक्यू यहाँ पे कराए जाएंगे। और ये एमसीक्यू किस ट्रेड के रहेंगे, welder के रहेंगे, ठीक है ना। ये पर डे एक बजे क्लास चलेगी और इसमें क्या होगा कि एमसीक्यू विथ एक्सप्लेनेशन के साथ यहाँ पे आपको कराया जाएगा, ठीक है ना। तो ये हमारी क्लास क्या है कि एक पीएम पे पर डे, दोपहर पे एक बजे पर डे लाइव होगी, ठीक है ना। तो सभी लोग पर डे जुड़ेंगे, ठीक है। तो आगे हम लोग चलते हैं। तो आगे हमारे ये क्या है कि RRB ALP Technician और अदर एग्जाम के लिए क्या है कि हमारा एक कोर्स भी चल रहा है, Career Update By Engineer, जो हमारा जो यूट्यूब एप्लीकेशन का जो नाम है, यूट्यूब चैनल का जो नाम है, वही हमारे एप्लीकेशन का जो है नाम है, ठीक है ना। तो वो डाउनलोड करेंगे प्ले स्टोर से और क्या करेंगे वहां पे आप अगर जो भी welder की जो थ्योरी कंप्लीट करना चाहते हो, जो भी हमारा मास्टर कोर्स है उसमें आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। इसका जो प्राइस रखा गया है वो है हमारा 299, ठीक है ना। सिर्फ क्या है कि हमारा जो है 299 इसका क्या रखा गया है, इसका हमारा 299 प्राइस रखा गया है, ठीक है ना। तो जिन्हें भी थ्योरी कंप्लीट पढ़नी है, पूरी कंप्लीट थ्योरी करनी है, वो यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है ना। Welder trade theory, इसमें ये क्या है कि हमारा 6 फरवरी से ये कोर्स चल रहा है, अभी इस पे ज़्यादा क्लासेस नहीं हुई है, केवल फर्स्ट चैप्टर ही कंप्लीट हुआ है ना। तो जिन जो लोग भी कंप्लीट करना चाहते हैं थ्योरी, अपना बेस मजबूत करना चाहते हैं, वो यहाँ से जुड़ सकते हैं। ये क्या होगा हमारा RRB ALP जो भी Technician और भी जो वन डे एग्जाम होते हैं, drdo हो गया, जो भी एग्जाम होते हैं, सारे एग्जाम के लिए हेल्पफुल रहेगा, ठीक है ना। तो चलिए आज की हम क्लास स्टार्ट करते हैं।
जो हमारा एमसीक्यू का क्वेश्चन है। तो हमारा एमसीक्यू का जो हमारा क्वेश्चन है, सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या है कि आर्क से उत्पन्न पराबैंगनी किरणें वातावरण की कौन सी गैस को ओजोन में परिवर्तित करती है। यानी कि जो हमारा क्या है कि जो आर्क वेल्डिंग होती है उससे जो हमारी पराबैंगनी किरणें उत्पन्न होती हैं, ये जो पराबैंगनी किरणें हैं, तो ये हमारी जो वातावरण में कौन सी गैस ऐसी है जिसको ये क्या कर देती है, ओजोन में कन्वर्ट कर देती है, ठीक है ना। इसका इंग्लिश जो ट्रांसलेट है इधर लिखा हुआ है, जिन्हें भी इंग्लिश में मतलब देखना है तो यहाँ से पढ़ सकते हैं ना कि अल्ट्रावायलेट किरणें क्या है, जो अल्ट्रावायलेट रेज है वो किस गैस को ओजोन में परिवर्तित करती है ना। तो ये ऑप्शन है, सभी लोग जल्दी से इसमें आ, कमेंट में आंसर देंगे कि कौन सी गैस ऐसी है जिसे क्या कर देती है, कंप्लीट कर देती है, ठीक है ना। आंसर कुछ लोग दे रहे हैं बी, है ना, बी नहीं है, यहाँ पे हमारा क्या होता है कि ये हमारे किस गैस को, ऑक्सीजन गैस को, क्या होता है यहाँ पे डी नंबर होगा हमारा सही कि ऑक्सीजन गैस को, ठीक है ना। ऑक्सीजन गैस को क्या करती है कि ओजोन में परिवर्तित कर देती है ना। कैसे करती है कि ये जो हमारी पराबैंगनी किरणें होती हैं, है ना, पराबैंगनी किरणें जो होती हैं तो ये क्या करती हैं, ये जो हमारी वेल्डिंग से उत्पन्न पराबैंगनी किरणें हो या जो हमारी सूर्य से उत्पन्न जो पराबैंगनी किरणें होती हैं, तो ये क्या होती है, दोनों का जो गुण होता है, जो दोनों की जो विशेषता होती है वो सेम होती है, ठीक है ना। कि ये क्या करती है कि हमारे शरीर के लिए क्या होती है, हानिकारक होती है। तो ये करती क्या है कि जो हमारे वातावरण में, यानी कि जो वातावरण में हमारे जो ऊपरी वातावरण में क्या है कि जो ऑक्सीजन है, यानी कि जो ऊपरी वातावरण में जो ऑक्सीजन होती है उसे क्या करती हैं कि ऑक्सीजन के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, यानी जो ये दो मॉलिक्यूल्स होते हैं, इसको क्या कर देती हैं, ये ये अलग अलग अणुओं में तोड़ देती हैं, है ना, कि इसको अलग अलग अणुओं में तोड़ देती हैं। तो ये क्या करते हैं, जो हमारे अलग अलग अणुओं में जब तोड़ देती हैं तो कोई भी जो मॉलिक्यूल्स होता है, यानी कि जो ऑक्सीजन का जो मॉलिक्यूल्स होता है, तो ये एक अणु इसके साथ क्या कर देता है, जाके जुड़ जाता है। तो ये हमारा क्या बन जाता है, ओ थ्री, ओ थ्री बन जाता है, जो कि हमारा क्या होता है, जो कि हमारा होता है ओजोन, ठीक है ना, जो कि हमारा क्या होता है, ओजोन होता है ना। तो ये किस तरह से परिवर्तित करती है, सभी को समझ में आना कि हमारी कैसे परिवर्तित करती है। तो जो हमारा ऑक्सीजन जो ऊपरी वातावरण में होता है, क्योंकि अल्ट्रावायलेट किरणें क्या होती हैं, ऊपर की तरफ होती हैं, तो ये क्या करती हैं कि ऑक्सीजन का जो भी मॉलिक्यूल्स होता है उसे एक एक अलग अलग अणु में तोड़ देती हैं। तो जो हमारा अलग हुआ अणु रहता है तो वो जो अदर ऑक्सीजन का जो दूसरा ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल्स है उसके साथ जाके मिल जाता है, तो वहां से हमारा क्या बन जाता है, ओ थ्री बन जाता है, यानी कि ओजोन बन जाता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हमारा मान लीजिए एग्जांपल के लिए जो हीरा होता है, हीरे में भी कार्बन होता है, और जो हमारा ग्रेफाइट होता है, इसके अंदर भी हमारा क्या होता है, कार्बन होता है। बस इसमें से अंतर क्या होता है, इसके अंदर हमारे जो होते हैं चार कार्बन होते हैं और इसके अंदर हमारे छह कार्बन होते हैं। उसी तरह यहाँ पे है कि ऑक्सीजन में हमारे दो अणु होते हैं और इसमें जो हमारा ओजोन होता है इसके अंदर हमारे तीन अणु होते हैं, ठीक है ना। कितने अणु होते हैं यहाँ पे हमारे, तीन अणु होते हैं, ठीक है। हाँ, तो ये यहाँ से हमारा जो पहला क्वेश्चन का आंसर होगा वो हमारा क्या होगा कि ऑक्सीजन होगा, ठीक है। हाँ, welder थ्योरी का जो पीडीएफ चाहिए उसके लिए आपको एप्लीकेशन में जाना पड़ेगा, ठीक है ना। वहां से क्या होगा कि आपको welder थ्योरी का जो है पीडीएफ मिल जाएगा। एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, Career Update By Engineer जो यूट्यूब चैनल का नाम है वही एप्लीकेशन का है, ठीक है। तो वहां से जाके आप लोग क्या कर सकते हैं कि पीडीएफ के सेक्शन में जाके welder थ्योरी का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। हम्म। तो अगला जो क्वेश्चन, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर निम्न धारा पर कार्य करता है। ट्रांसफार्मर हमारा किस धारा पर कार्य करता है? सभी लोग जल्दी से कमेंट में बताएंगे, आंसर देंगे जल्दी से कि किस धारा पे काम करता है, ठीक है। किस धारा पे काम करता है हमारा, कि ये हमारा काम करता है प्रत्यावर्ती धारा पर। किस पे? प्रत्यावर्ती धारा पर, ठीक है ना, कि अल्टरनेटिंग करंट पे काम करता है। किस पे काम करता है? प्रत्यावर्ती धारा, यानी कि यहाँ पे क्या है कि अल्टरनेटिंग करंट पे काम करता है, ठीक है ना। कैसे कि जो हमारी प्रत्यावर्ती धारा हमारी क्या होती है कि प्रत्यावर्ती धारा हमारी ऐसी धारा होती है जिसमें कि कोई दिशा नहीं होती है। क्या नहीं होता है? जिसमें दिशा नहीं होती है। प्रत्यावर्ती धारा क्या होती है कि जिसमें दिशा नहीं होती है। क्या है कि जिसमें हमारा दिशा नहीं होती है, ठीक है, दिशा नहीं होती है, ठीक है ना। दिशा नहीं होती है क्या मतलब है कि प्लस से माइनस की ओर बहती है, लेकिन क्या होता है कि ये धीरे धीरे है ना, एक तेज रफ्तार में नहीं बहती, धीरे धीरे बहती है कि प्लस से माइनस, ठीक है ना। फिर हमारा क्या जाएगा, फिर प्लस से माइनस जाएगा, फिर प्लस से माइनस, इस तरह से ये बहती है ना, लेकिन इसकी कोई दिशा नहीं होती। आप इसको जिधर मोड़ देंगे उधर चली जाएगी, है ना, जिस भी उपकरण में कहेंगे वहां पे मतलब ये चली जाती है, कोई इसकी दिशा नहीं होती। और ये इसकी क्या खासियत होती है कि ये क्या कर सकती है, लंबी दूरी तय कर सकती है, यानी कि ज्यादा दूरी तय कर सकती है ना, ज्यादा दूरी तय कर सकती है, ज्यादा दूरी तय करती है, ठीक है ना। जो हमारी प्रत्यावर्ती धारा होती है क्या करती है कि ज्यादा दूरी तय करती है, ठीक है। और इसकी जो आवृत्ति होती है प्रत्यावर्ती धारा की, प्रत्यावर्ती धारा की हमारी आवृत्ति क्या होती है, इसकी आवृत्ति होती है हमारी 50, यानी कि प्लस माइनस फाइव हर्ट्ज, यानी कि इसे हम जनरली तो बोलते हैं 50, ठीक है ना, 50 हर्ट्ज। लेकिन ये प्लस माइनस किस लिए बोला गया है कि मान लीजिए कि हमारा जो प्रत्यावर्ती धारा है कभी 50 से बढ़ के 55 हो जाती है, प्लस फाइव हो जाता है, तो उसमें क्या होता है कि हमारा उपकरण खराब नहीं होता है, ठीक है ना, सही से चल रहा होता है। और माइनस का मतलब क्या है, अगर 45 भी हो जाता है तो हमारा जो उपकरण है काम करता है, ठीक है। लेकिन अगर 40 हो गया, तो क्या होगा, उपकरण काम करना बंद कर देता है। और अगर पचपन से ज्यादा हो गया, साठ हो गया, तो उपकरण क्या हो सकता है, खराब हो सकता है, ठीक है ना। हाँ ठीक है। उसके बाद अगर बात करें कि हमारा जो आवृत्ति हो गया, ये चीज हो गया, उसके बाद हम बात क्या करते हैं कि प्रत्यावर्ती धारा हमारी ज्यादा दूरी तय कर सकती है, ठीक है ना। तो ट्रांसफार्मर किस धारा पर काम करता है, कि हमारा प्रत्यावर्ती धारा पर काम करता है ना। ये हमारी एक बजे से दो बजे तक चलेगी, ठीक है ना, एक घंटे की क्लास होगी, ठीक है। हाँ, जो हमारे पे बी आंसर दे रहे हैं बहुत सही, ठीक है ना, चंद्र कुमार जी दे रहे हैं आंसर कि बी, ठीक है ना, बी हमारा इस इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। हाँ, तो आगे हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि सोने के गहनों की ब्रेजिंग के लिए प्रयुक्त विधि। सोने के गहनों की ब्रेजिंग के लिए कौन सी विधि होती है, जल्दी से सभी लोग कमेंट में बताएंगे। ये जो हमारे ऑप्शन दिए गए हैं सभी लोग कमेंट में जल्दी से बताएंगे कि कौन सी विधि होती है जिसे क्या करते हैं, सोने के गहनों की ब्रेजिंग के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। सभी लोग यहाँ पे जल्दी से बताएंगे। यहाँ पे क्या होता है कि सोने के गहनों की ब्रेजिंग के लिए जो विधि होती है वो होती है लो पाइप ब्रेजिंग। क्या होती है, लो पाइप ब्रेजिंग विधि हमारी क्या की जाती है, यूज की जाती है सोने के गहनों की ब्रेजिंग के लिए, यानी कि जोड़ने के लिए किसका यूज किया जाता है, लो पाइप ब्रेजिंग। यहाँ पे सी ऑप्शन नहीं है, ठीक है, सी नहीं है, डी भी नहीं है। लो पाइप ब्रेजिंग का यूज किया जाता है सोने के गहनों के लिए, ठीक है। लो पाइप ब्रेजिंग होता क्या है, इसको भी एक देख लेते हैं एक बार। जैसे कि सोने का, सोने के गहनों की बात की जा रही है तो हम लोग कोई एक एग्जांपल ले लेते हैं कि मान लीजिए जैसे हमने ले लिया अंगूठी, ठीक है, अंगूठी ले लें या कोई भी कोई भी चीज ले लें, ठीक है ना। जैसे कि अगर मान लीजिए हमने क्या ले लिया, अंगूठी ले लिया यहाँ पे, ठीक है। तो इसे हमें क्या करना है, अगर इसको हमें ज्वाइंट करना है, मान लीजिए कहीं पे हमें जोड़ लगाना है कि ज्वाइंट करना है, हाँ इसका क्या होगा करेक्ट आंसर, ठीक है, गौरव सिंह दे रहे हैं ए क्वेश्चन, ठीक है ना, ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, है? फीटर की क्लास भी चलेगी, हाँ फीटर की भी क्वेश्चन जो एमसीक्यू है सुबह चलता है, ठीक है ना, सुबह सात बजे फीटर और एमएमबीयू जो आरएसी है उसकी जो क्या होता है एमसीक्यू क्वेश्चन सुबह सात बजे चलता है, ठीक है, और एक क्लास शाम को आठ बजे भी चलती है, ठीक है। तो अंगूठी को मान लीजिए जैसे हमें लो पाइप ब्रेजिंग से करना है तो इसमें हम क्या करते हैं कि एक हमारा होता है, ठीक है ना, यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक अणु होता है, इसके ऊपर हम लोग क्या करते हैं अंगूठी को रख देते हैं, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए ये हमारा अंगूठी है, इसको हमने रख दिया, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा अणु होता है किसका होता है, फास्फोरस का होता है, किसका, फास्फोरस। फास्फोरस के ऊपर हम लोग इसे क्या कर देते हैं, अंगूठी को रख देते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, मान लीजिए यहाँ पे हमें क्या करना है, ज्वाइंट लगाना है, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या करना है कि ज्वाइंट लगाना है, जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे हमें ये जो जॉइंट है इसे करना है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमारे फिलर धातु है उसे यहाँ पे रख देंगे, ठीक है ना। फिलर धातु यानी जो जॉइंट करने के जो काम आता है फिलर धातु, उसको हम लोग यहाँ पे रख देते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, यहाँ पे एक मोमबत्ती लेते हैं। क्या लेते हैं हम लोग, एक मोमबत्ती लेते हैं जो इस तरह से मतलब क्या होता है कि जलती है, ठीक है। मोमबत्ती लेते हैं और उसको जला लेते हैं। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक ब्लो पाइप यानी कि ऐसा पाइप लेते हैं जिसमें कि क्या होता है कि अंदर से छेद होता है जिससे हवा इस पार से उस पार जा सके, ठीक है ना। तो हम लोग इधर से क्या करते हैं, इधर से हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से इसमें फूंकते हैं, ठीक है ना। यहाँ से हम लोग क्या देते हैं, हवा का प्रेशर देते हैं। तो जो ये लव होता है, जो इसका जो ताप होता है, ये इधर की तरफ जाता है, ठीक है ना। इसका जो ताप होता है ये जाता है हमारा जो फिलर धातु रखी गई है उसके ऊपर। तो फिलर धातु क्या करता है दोस्त, यहाँ पे फिलर धातु को गर्म कर देता है। जो मोमबत्ती का जो आग हम उधर की तरफ करते हैं तो लव इसे ताप कर देता है और ये जोड़ पे क्या होता है कि घुल के मतलब कि पिघल के जोड़ पे बैठ जाता है और जो भी हमारा ज्वाइंट करना होता है वो जुड़ जाता है, ठीक है। तो ये होता है हमारा कि लो पाइप ब्रेजिंग, है ना, ब्लो पाइप ब्रेजिंग इसे हम लोग बोलते हैं। तो ये यहाँ पे क्या करता है, इसे गहनों को जोड़ने के काम आता है। जो भी हमारे मतलब कि एक तरह से जो भी हमारा जो ज्वेलरी का काम करते हैं, सोने के गहनों का काम करते हैं, वो इस विधि का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना, ठीक है। तो इसका जो हमारा सही जवाब होगा वो होगा लो पाइप ब्रेजिंग, ठीक है। इतना सभी को समझ में आया ना। फास्फोरस का जो एक टुकड़ा होता है उसके ऊपर रख के फिलर धातु लेते हैं और मोमबत्ती को हम लेते हैं और उसकी लौ को ब्लो पाइप की सहायता से हम लोग इधर की ओर फूंकते हैं, जिससे उसका जो गर्म टेम्परेचर होता है वो धातु पर पड़ता है, ठीक है ना। सर ये ब्लो नहीं होता है, इसे ब्लो पाइप, हाँ ये ये क्या होता है कि ब्लो होता है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे होता है ब्लो, ठीक है ना। हाँ यहाँ पे सभी लोग कर लेंगे कि ब्लो, ठीक है ना, ये ब्लो पाइप होता है, ठीक है। वो टाइपिंग में गड़बड़ हुआ है, ठीक है। हाँ तो यहाँ पे क्या होगा, ये विधि होती है, ठीक है ना, तो ब्लो पाइप हो जाएगा। अगला हम देखते हैं कि इनमें से कौन सी धारा हमेशा धन ध्रुव से ऋण की ओर बहती है, ठीक है ना। सभी लोग कमेंट करके बताएंगे इसमें से कौन सी ऐसी धारा है जो प्लस से माइनस की ओर बहती है, किधर बहती है, प्लस से माइनस की ओर बहती है, ऐसी कौन सी धारा है, ठीक है। सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, जल्दी से आंसर देंगे। तो इसमें हमारा क्या होता है कि जो ये धारा होती है इसमें कौन सी होती, दिष्ट धारा, यानी कि जो डायरेक्ट धारा होती है, जो डायरेक्ट करंट होता है वो हमारा क्या करता है कि हमेशा प्लस से माइनस की ओर बहता है, ठीक है ना। जो भी हमारा दिष्ट धारा होती है, यानी कि दिष्ट जो होती है हमारी दिष्ट धारा, ये क्या होती है कि प्लस से माइनस की ओर बहती है ना। और जैसा कि हम लोगों ने एसी करंट यानी कि जो हमारी प्रत्यावर्ती धारा थी उसके बारे में हम लोगों ने देखा था कि उसमें कोई दिशा नहीं होती थी, लेकिन दिष्ट धारा में क्या होता है कि इसमें दिशा होती है, ठीक है ना। इसमें दिशा होती है। क्या होता है, इसमें दिशा होती है जो प्लस से माइनस की ओर बहती है, ठीक है ना। और क्या होता है कि अगर इसको बोला जाए कि हमें यहाँ से मतलब कि 100 किलोमीटर या 200 किलोमीटर दूर तक ले जाना है, तो वहां पे क्या होता है कि ये नहीं जा सकती। ये क्या करती है कि ये कम दूरी तय करती है, ठीक है ना। ये क्या करती है, कम दूरी तय करती है, ठीक है ना, कम दूरी तय करती है। और इसे क्या किया जा सकता है, इसे बैटरी में स्टोर करके रखा जा सकता है, है ना, इसे बैटरी में स्टोर किया जा सकता है ना। इसे क्या किया जा सकता है कि बैटरी में इसे स्टोर किया जा सकता है, ठीक है, स्टोर किया जा सकता है, ठीक है, हाँ, बैटरी में इसे स्टोर किया जाता है। अब मान लीजिए कि यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेते हैं कि जैसे कि मान लीजिए एक एसी करंट है और एक हमारा डीसी करंट है, ठीक है ना। तो ये तो बात हुई कि ये हमारी इसमें एक दिशा होती है और ये तेज रफ्तार से बहती है। जो डीसी होती है ये क्या करती है, तेज रफ्तार से बहती है। कैसे बहती है, तेज रफ्तार से, ठीक है ना। और ये क्या होता है कि धीरे धीरे बहती है ना, धीरे धीरे बहती है। और ये क्या करती है कि ये हमारी ज्यादा दूरी के तय कर सकती है ना, क्या इस पे कि ज्यादा दूरी, और ये क्या करती है कि ये करती है कम दूरी तय करती है, ठीक है ना, कितनी कम दूरी तय करती है। अब मान लीजिए कि अगर किसी को एसी का मान लीजिए करंट लगता है, एसी का झटका लगता है 220 वोल्ट का, ठीक है ना, और उसी व्यक्ति को मान लीजिए डीसी का लगता है 220 वोल्ट का, तो सभी लोग बताएंगे इसमें से कौन सा ज्यादा पावरफुल होगा, कौन सा ज्यादा पावरफुल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि हमारी जो डीसी है, डीसी ज्यादा पावरफुल होगी, ठीक है। ये क्या होगा, ये ज्यादा होगा और ये हमारा क्या होगा, कम होगा, ठीक है ना। डीसी क्या होता है कि डीसी अगर प्लस से माइनस की ओर बहती है तो एकदम से बहती है, मतलब बहुत तेज बहती है, ठीक है ना। जैसे कि अगर यहाँ पे हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं कि जैसा कि एग्जाम्पल पे हो गया कि जो हमारी ट्रेन होती है, यानी कि जो रेलगाड़ी होती है, जो ट्रेन होती है, वो काहे से चलती है, ट्रेन किस चीज से चलती है, सभी लोग बताएंगे। पीडीएफ इसका आपको मिल जाएगा Career Update By Engineer में, ठीक है ना, ठीक है ना। सभी लोग कैरियर, जो हमारा Career Update बाय एप्लीकेशन है, ठीक है ना, यहाँ पे डाउनलोड करना है सभी को कैरियर अपडेट, ठीक है ना, Career Update By Engineer, ठीक है ना, ठीक है ना। क्या डाउनलोड करना है, Career Update By Engineer, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए Career Update By Engineer, ठीक है ना। इसमें आप लोगों को क्या करना है, इस ऐप को डाउनलोड करना है। वहां पे एक पीडीएफ का सेक्शन होगा, किसका होगा, नीचे देखेंगे एक आपको पीडीएफ का सेक्शन दिखाई देगा, उसमें जाएंगे तो उसमें आपको welder का जो एमसीक्यू का पीडीएफ है वो वहां पे आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। हाँ, वो आपको मिल जाएगा, ठीक है।
हाँ तो सभी लोग प्ले स्टोर में जाके इस ऐप को डाउनलोड करेंगे और जो भी थ्योरी पे जुड़ना चाहते हैं तो वहाँ पे हमारा welder का कोर्स भी चल रहा है जिसकी प्राइस टू नाइनटी नाइन है, आप लोग वहाँ से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है ना, जहाँ पे पूरा एक्सप्लेन किया जाएगा चैप्टर वाइज, ठीक है। हम्म, यहाँ पे सूरज वर्मा दे रहे हैं डीसी, डीसी, ठीक है। हाँ तो यही होता है कि हाँ इसमें क्या होता है कि डीसी ज्यादा पावरफुल होता है, ठीक है, ठीक है ना। उसके बाद जैसे ट्रेन की हम लोग बात कर रहे थे, ट्रेन किससे चलता है? ट्रेन हमारा डीसी से चलता है। किससे चलता है? डीसी से। कुछ लोग सोचेंगे कि भाई बैटरी से कैसे चल सकता है, तो बैटरी से हमारा कैसे चलता है कि जो ट्रेन के ऊपर से जो तार गए हुए रहते हैं, तो जो करंट गया हुआ रहता है जो, तो वो क्या होता है, वो तो हमारा एसी का होता है, ठीक है ना। वो किसका गया होता है? एसी का गया होता है। और ट्रेन के अंदर जो हमारा करंट जाता है वो भी हमारा एसी ही जाता है। क्या जाता है? एसी ही जाता है। लेकिन ट्रेन के अंदर हमारा क्या होता है कि ट्रेन के अंदर ये कन्वर्ट हो जाता है डीसी में। ट्रेन के अंदर किससे किससे कन्वर्ट कर दिया जाता है? डीसी में कन्वर्ट करके इंजन में जाता है। तो क्या होता है कि ट्रेन जो हमारी चलती है, जैसा कि यहाँ पे बोला गया कि डीसी जो हमारा होता है तेज रफ्तार में चलता है, इसमें क्या होता है पावर ज्यादा होती है, ठीक है ना। बट ये क्या है कि अगर इसको अगर वायर वायर के थ्रू यानी कि केबल के थ्रू ले जाया जाए तो ये ज्यादा दूर तक नहीं ले जाया जा सकता है, ठीक है ना। हाँ ठीक है, तो एसी से हमारा डीसी से हमारी ट्रेन चलती है। अब बात करते हैं, सभी लोग बताएंगे कमेंट करके कि मोबाइल जो हमारा चार्ज होता है वो किस करंट से चार्ज होता है, ठीक है। सभी लोग बताएंगे कमेंट करके मोबाइल किससे चार्ज होता है। मोबाइल भी हमारा किससे चार्ज होता है? डीसी से ही चार्ज होता है, क्योंकि जो हमारा एडाप्टर मतलब कि जो चार्जर होता है उसके अंदर हमारा लगा होता है कि वो हमारे जो हमारा एसी होता है उसे डीसी में कन्वर्ट करता है, ठीक है। अगर मान लीजिए आप सीधे मोबाइल को जो चार्जर होता है, जो केबल होती है, उसे अगर डायरेक्ट अगर बोर्ड में लगा के चार्ज करते हैं तो मोबाइल क्या होगा आपका खराब हो जाएगा, क्योंकि वो एसी को डीसी में नहीं कन्वर्ट कर पाएगा, ठीक है ना। तो एसी को डीसी में ही कन्वर्ट करके चार्ज होता है, हाँ ठीक है ना। सूरज भी बोल रहा है और चंदन भी बोल रहा है कि क्या होता है कि डीसी से, ठीक है, डीसी से चार्ज होता है, ठीक। ये हमारा क्वेश्चन नंबर चार हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर हम लोग बढ़ते हैं कि क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा क्या है कि क्वेश्चन नंबर फाइव है किसी ट्रांसफार्मर में प्राथमिक टर्नों की संख्या, यानी कि प्राथमिक टर्नों की संख्या हमारी क्या है बीस है, एवं वोल्टता उसकी क्या है दस है। वोल्टता क्या है दस वोल्ट है। यदि ट्रांसफार्मर के द्वितीय टर्नों में वोल्टता, प्रथम टर्न हमारे कितने हैं, प्रथम टर्नों की संख्या बीस है, वोल्टता दस है, ठीक है। और बोला है कि द्वितीय टर्नों में वोल्टता पांच हो तो द्वितीय टर्नों की संख्या ज्ञात कीजिए। बोला क्या है कि द्वितीय टर्नों में वोल्टता तो दे दी गई है पांच, लेकिन हमें ज्ञात क्या करना है यहाँ पे, यहाँ पे हमें ज्ञात करना है कि टर्नों की संख्या क्या होती है।
ठीक है, टर्नों की संख्या कितनी होगी, कितनी होगी ये हमारे सभी लोग कमेंट करके बताएंगे जल्दी से सॉल्व करके कि कितनी होगी, ठीक है। हम्म, जिन लोगों को दिक्कत हो रही तो हमारे साथ यहाँ पे देखेंगे कि किस तरह से होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया गया, किसी ट्रांसफार्मर की प्राथमिक टर्नों की संख्या, यानी कि यहाँ पे N1 जो हमारा दिया गया है प्राथमिक टर्नों की संख्या 20 है, है ना, और वोल्टता जो हमारा V1 है तो वो हमारा कितना है, 10 वोल्ट है। उसके बाद क्या गया है, जो द्वितीय टर्नों में, यानी कि जो हमारा N2 है, जो द्वितीय टर्न है ये हमसे पूछा गया है, और वोल्टता जो है हमें दूसरी जो वोल्टता है वो हमें दी गई है 5, ठीक है। तो इसे हमें क्या करना है, हमारा जो है N2 को फाइंड आउट करना है, N2 हमें ज्ञात करना है, है ना। तो हमारा क्या होगा, 5B, ठीक है, 5B, ठीक है। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करके देख लेते हैं कि इसमें हम लोग फार्मूला लगाएंगे V1 upon V2 equal to N one upon N two. V one की वैल्यू हमारी क्या है, 10 है, V2 की हमारी वैल्यू क्या है, 5 है, N1 की वैल्यू हमारी 20 है, N2 की वैल्यू तो भाई ज्ञात करनी है, है ना। तो हम क्या करेंगे, इसे 5 से अगर हम लोग क्रॉस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, 2, है ना, दो बार जाएगा। तो N2 हम क्या करेंगे, ये हमारा क्या आएगा, ठीक है ना, सभी लोग ध्यान से देखेंगे। 5 से हमने इसको डिवाइड किया तो दो बार डिवाइड हुआ। उसके बाद क्या है कि इसका क्रॉस मल्टीप्लाई हमने इधर कराया तो ये हो गया हमारा यहाँ पे कितना, two N two, two N two equal to बीस। फिर हमने क्या किया, एन टू इक्वल टू किया तो ये जो दो हमारा मल्टीप्लाई में है ये हमारा किस में जाएगा, ये हमारा डिवाइड में जाएगा, यानी कि जो गुणा में है वो भाग में चला जाएगा। तो यहाँ से हमारा एन टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एन टू की वैल्यू हमें 10 आ जाएगी, ठीक है ना। एन टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एन टू की वैल्यू आ जाएगी 10, यानी कि हमारा आंसर होगा बी नंबर, ठीक है ना। हाँ, जो हमारे कौन है आर्मी भाई हमारे आंसर दे रहे हैं कि फाइव बी, यानी कि पांचवें का बी नंबर सही होगा, ठीक है ना, 10, ठीक है। कैसे, इस तरह का अगर कभी भी आपको क्वेश्चन पूछता है तो हमें ये फार्मूला याद रखना है, ठीक है ना। हमें हमेशा कौन सा फार्मूला लगाना है, V1 और वोल्टता और टर्नों की संख्या की बात करेगा तो V1 upon V two equal to N one upon N two का हमें क्या करना है, इसका हमें <clears throat> यूज करना है और हमें आंसर मिल जाएगा, ठीक है ना। हाँ, ठीक है ना। तो हम लोग चलते हैं अब आगे, ठीक है ना। इतना सभी को क्लियर हुआ। जो हमारा आठवां क्वेश्चन है कि आठवां क्वेश्चन क्या है कि ताप मापने के पैमाने के बीच क्या संबंध होता है, ठीक है ना। ताप मापने के पैमाने के बीच क्या संबंध होता है। ऑप्शन हमारे इसमें मतलब काफी ज्यादा थे, बड़े बड़े थे, तो हमने वहां पे क्या ऑप्शन को इंक्लूड नहीं कराया गया। आपको यहाँ पे क्या उसका पूरा एक किस तरह से रिजल्ट प्राप्त होता है सारी चीज यहाँ पे क्या है आपको सिखा दी जाएगी, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे क्या है कि ताप मापने के लिए, यानी कि जो हमारा ताप मापने के लिए, ताप मापने के बीच क्या संबंध होता है, है ना, पैमाने के बीच। तो ताप किससे हम लोग मापते हैं, ताप हम लोग मापते हैं थर्मामीटर से। किससे मापते हैं हम लोग? थर्मामीटर से, ठीक है ना। ये तो हो गया हमारा कि ताप हम लोग मापते हैं थर्मामीटर से, लेकिन जो थर्मामीटर में जो आजकल ज्यादा चल रहा है, जो पैमाने ज्यादा चल रहे हैं, वो हमारे क्या है कि हमारा एक है, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो एक हो गया हमारा केल्विन, ठीक है ना, एक हो गया हमारा फ़ारेनहाइट, ठीक है ना, एक हो जाता ये हमारा सेंटीग्रेड हो गया, फ़ारेनहाइट हो गया, केल्विन हो गया, और एक होता है हमारा र्यूमर। ये हमारे चार ऐसे मेन हैं जिनका क्या होता है कि ज्यादा यूज होता है, है ना, थर्मामीटर में इनका ज्यादा यूज होता है, ठीक है। किनका कि एक होता है हमारा सेंटीग्रेड पे, एक होता है हमारा फ़ारेनहाइट पे, एक होता है केल्विन पे, एक होता है र्यूमर पे, ठीक है ना। तो अब इनमें क्या होता है, इनमें हमारी दो वैल्यू होती हैं, ठीक है ना। एक हमारी वैल्यू होती है यहाँ पे लो वैल्यू, ठीक है, एक हम बात करेंगे लो वैल्यू की, एक हम लोग बात करेंगे हाई वैल्यू की, ठीक है ना। इस तरह से हम लोग इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है, कि हमारा लो वैल्यू क्या होगा और हमारी हाई वैल्यू क्या होगी, इनके बारे में देख लेते हैं। तो जो हमारा केल्विन होता है, यानी कि जो हमारा सेंटीग्रेड होता है, इसकी हाई वैल्यू क्या होती है, लो वैल्यू क्या होती है, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे मिनिमम और मैक्सिमम का नहीं करना है, लो और हाई मतलब क्या होता है कि अगर यहाँ पे कोई फिक्स नहीं है, उससे ज्यादा भी माप सकते हैं, कम भी माप सकते हैं, लेकिन एक यहाँ पे क्या लिया गया, एक, एक मेन मेन पैमाना लिया गया कि कहाँ तक माप सकते हैं, ठीक है। सी पे हम लोग क्या होता है कि सेंटीग्रेड पे हमारा जीरो से क्या होता है, जीरो से हमारा क्या होता है, जीरो से सौ होता है, ठीक है ना। ये हमारा क्या होता है, जीरो से सौ होता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं फ़ारेनहाइट की, तो फ़ारेनहाइट हमारा होता है बत्तीस से दो सौ बारह, कितना होता है हमारा, बत्तीस से दो सौ बारह होता है, ठीक है ना। उसके बाद केल्विन की बात करें, केल्विन की लो वैल्यू कितनी होती है, दो सौ तिहत्तर होती है, और इसकी हाई वैल्यू क्या होती है, हाई वैल्यू होती है तीन सौ तिहत्तर, ठीक है। कितनी होती है हाई वैल्यू, तीन सौ तिहत्तर, ठीक है ना। हाँ, जीरो से सौ, ठीक है, सही। आगे इसका फ़ारेनहाइट का भी हमने तो लिख ही दिया। र्यूमर का बताएंगे कितना होता है, र्यूमर का हमारा होता है जीरो से अस्सी, ठीक है ना, जीरो से अस्सी। अब देखिए क्या होता है कि हम लोग ज्यादातर यूज सेंटीग्रेड का करते हैं, जो हमारे गणितज्ञ होते हैं वो फ़ारेनहाइट का यूज करते हैं, जो वैज्ञानिक होते हैं वो केल्विन का यूज करते हैं, ठीक है। जो र्यूमर है ये ज्यादा यूज में नहीं लाया जाता, लेकिन इन तीनों के बाद इसका यूज किया जाता है, ठीक है ना। तो इन्हीं पैमानों के बीच हमें रिलेशन बताना है। जो पूछा है ताप पैमानों, ताप मापने के पैमाने, ये जो है ये है सी, एफ, के और आर, इनके बीच में हमें क्या बताना है, रिलेशन बताना है, ठीक है ना। तो रिलेशन क्या होगा, हाँ जीरो से अस्सी, ठीक है। उसके बाद हमें इसका रिलेशन बताना है। तो रिलेशन बताने का फार्मूला क्या होता है भाई, रिलेशन बताने का, यानी कि यहाँ पे हमें क्या बताना है, रिलेशन, ठीक है। तो रिलेशन यानी कि हमें संबंध बताना है। तो संबंध बताने का फार्मूला हमारा क्या होता है, उसका हम लोग देख लेंगे। संबंध बताने का फार्मूला हमारा होता है कि थर्मामीटर है ना, थर्मामीटर, सभी लोग ध्यान से समझेंगे कि हमारा रिलेशन किस तरह से आता है, ठीक है ना। थर्मामीटर माइनस की लो वैल्यू, ठीक है ना, लो वैल्यू अपान यहाँ पे क्या करते हैं, high value minus low value, ठीक है ना। ये चीज हमें फार्मूला का यूज करते हैं इनका रिलेशन निकालने के लिए, ठीक है ना। इसका रिलेशन निकालने के लिए हम इस फार्मूले का यूज करते हैं, ठीक है ना। क्या करते हैं कि जो हमेशा ये लो वैल्यू होती है, आपको पता है जो बड़ा होता है उसमें ही छोटा घटाया जाता है, ठीक है। तो लो वैल्यू को क्या करते हैं, हाई वैल्यू में लो वैल्यू को घटाते हैं। कैसे, अब देखिए यहाँ पे जो थर्मामीटर लिखा गया है किस लिए है कि अगर हम सेंटीग्रेड यानी इस वाले थर्मामीटर की बात करेंगे सेंटीग्रेड पे, तो यहाँ पे हमें सेंटीग्रेड लिखना है, उसके बाद इसकी हमें लो वैल्यू लिखनी है कि जीरो होती है, हाई वैल्यू हमारी सौ होती है, फिर से लिखनी है लो वैल्यू जीरो होती है, ठीक है ना। इसी तरह हमें क्या करना है, फ़ारेनहाइट को करना है, केल्विन को करना है, र्यूमर को करना है, ठीक है ना। तो चलिए इसका हम थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं आगे चल के। तो हमारा क्या है, बात हम करते हैं कि जो हमारा फार्मूला था यहाँ पे थर्मामीटर, जो हमारा फार्मूला था यहाँ पे थर्मामीटर, ठीक है ना, थर्मामीटर माइनस का low value upon high value minus का लो वैल्यू। तो हम लोग सबसे पहले किसके बारे में बात करेंगे, हम लोग सबसे पहले बात करेंगे सेंटीग्रेड के बारे में। हम लोग सेंटीग्रेड को समझेंगे, ठीक है ना। C upon F, F minus बत्तीस, ठीक है। हाँ चलिए यही हो, सही बता रहे हैं आप इसको। चलो हम लोग क्या करते हैं, डेरिवेशन के थ्रू समझते हैं कैसे आता है, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ से कि सबसे पहले सी की बात करेंगे, तो हम लोग सबसे पहले बात करते हैं सी माइनस इसका लो वैल्यू जीरो होता है, हाई वैल्यू सौ होता है, माइनस जीरो इक्वल। उसके बाद हम लोग किसकी बात करेंगे, हम लोग बात करेंगे फ़ारेनहाइट। फ़ारेनहाइट की लो वैल्यू बत्तीस और अधिकतम वैल्यू दो सौ बारह, ठीक है ना। हम लोग बात कर रहे हैं कौन सा थर्मामीटर, फ़ारेनहाइट। इसकी लो वैल्यू बत्तीस होती है, हाई वैल्यू होती है हमारी दो सौ बारह माइनस बत्तीस। उसके बाद हमारा क्या था, केल्विन था। केल्विन की लो वैल्यू दो सौ तिहत्तर, हाई वैल्यू तीन सौ तिहत्तर, ठीक है ना। हम लोग बात करते हैं यहाँ पे केल्विन की लो वैल्यू होती है हमारी दो सौ तिहत्तर, ठीक है ना। हाई वैल्यू इसकी क्या होती है, तीन सौ तिहत्तर माइनस दो सौ तिहत्तर, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है र्यूमर। तो र्यूमर का हमारा क्या होता है, र्यूमर में बात करें तो इसकी लो वैल्यू जो होती है जीरो होती है, हाई वैल्यू अस्सी होती है, लो वैल्यू जीरो होती है, ठीक है ना। इतना यहाँ से किया गया। इसके बाद हमें क्या करना है, आर बटे फोर, हाँ ठीक है, आर बटे फोर ही होता है, आर बटे फोर, ठीक है ना। यहाँ पे हमें क्या करना है कि अब देखो यहाँ से तो हमने कर लिया, इसको घटा लेते हैं तो सी होगा, सी अपान सौ आएगा यहाँ से। उसके बाद हमारा क्या आएगा कि एफ माइनस बत्तीस अपान, ठीक है ना, दो सौ बारह में अगर हम लोग बत्तीस घटाते हैं तो हमारा कितना बचेगा यहाँ पे, एक सौ अस्सी बचेगा। कितना बचेगा, एक सौ अस्सी बचेगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं के माइनस दो सौ तिहत्तर अपान तीन सौ तिहत्तर में दो सौ तिहत्तर घटाएंगे सौ बचेगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पे र्यूमर की, आर बटे अस्सी हो जाएगा, आर बटे क्या हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा, ठीक है ना। तो उसके बाद हम लोग क्या बात करते हैं यहाँ पे कि भाई अब देखो नीचे, ठीक है ना, नीचे कहीं पे कुछ कॉमन तो नहीं आ रहा है, कोई नंबर कॉमन तो नहीं आ रहा है, ठीक है ना। कॉमन में हम लोग क्या देखते हैं यहाँ पे, कॉमन में हम लोग क्या देखते हैं कि जो हमारा एलसीएम है ना, कौन सा ऐसा नंबर है जो इन नंबर को क्या कर सकता है, डिवाइड कर सकता है, इसका हम लोग एलसीएम देखेंगे, यानी कि लीस्ट कॉमन फैक्टर जो हमारा होता है उसको देखेंगे कि कौन सा ऐसा छोटा नंबर है जो इनको डिवाइड कर सकता है। तो हमारा इन सभी में क्या कॉमन मिलेगा, बीस मिलेगा। सबसे छोटा हमारा क्या अस्सी है, इसके अंदर हमने देखा तो बीस जो है वो सभी के अंदर कॉमन मिलेगा, तो हम इसको बीस से डिवाइड कर देते हैं ना। तो क्या आएगा यहाँ पे, बीस से डिवाइड करेंगे तो सी अपान फाइव, पांच बार जब डिवाइड हो गई है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करेंगे एफ माइनस बत्तीस अपान, ठीक है ना, इसको बीस से हम लोग डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा यहाँ पे, बीस से अगर हम लोग इसको डिवाइड करते हैं, बीस से डिवाइड करना है तो जीरो चला जाएगा और उसके बाद नौ, ठीक है ना। तो क्या आएगा यहाँ पे हमारा नौ आएगा, ठीक है ना। क्या आएगा हमारा यहाँ पे, यहाँ पे हमारा आएगा नौ, ठीक है ना। अगर हम लोग इसको क्या करते हैं, एक सौ अस्सी को अगर बीस से डिवाइड करते हैं तो कितना आता है हमारा फाइनल, नौ आता है, ठीक है ना, वो हो गया। उसके बाद हम लोग बात करते हैं के माइनस दो सौ तिहत्तर अपान सौ की, तो ये कितने बार डिवाइड होगा, बीस पंचे सौ, फाइव होगा। उसके बाद हम लोग आर की बात करते हैं र्यूमर की, तो आर बटे ये कितनी बार डिवाइड होगा, चार बार। तो इनमें जो रिलेशन होता है, रिलेशन हमारा क्या निकल के आ गया कि भाई अब तो इनमें हम कुछ कर नहीं सकते, है ना। तो इनका जो रिलेशन होता है, रिलेशन हमारा क्या होता है, ये जो आपके सामने फाइनल रिजल्ट आया हुआ है, ठीक है ना, ये हमारा क्या होता है, रिलेशन होता है, ठीक है ना। रिलेशन हमारा क्या होता है, रिलेशन हमारा होता है C upon five equal to F minus बत्तीस बटे नाइन के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे five equal to R by four. ये हमारा इसका रिलेशन होता है। कैसे निकाला गया ये आपको समझना है, ठीक है ना। जो पैमाने होते हैं मेन इनका ही यूज किया जाता है। ये रिलेशन निकालने का हमारा फार्मूला होता है, ये अगर याद है, अगर आप फार्मूला रिलेशन भी भूल जाते हैं तो आप निकाल सकते हैं, ठीक है ना। बट आपको क्या करना है, इसे याद करना है, ठीक है ना, और किसे याद रखना है, और इसे याद रखना है, ठीक है ना, इसे, ठीक है ना। ये हमारा इंपॉर्टेंट है। ये हमारा सेंटीग्रेड हो गया, फ़ारेनहाइट हो गया, केल्विन और र्यूमर पे रिलेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक हमारा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, एक हमारा नोट पॉइंट होता है, क्या होता है कि माइनस चालीस पे, माइनस चालीस में जो हमारा होता है कि सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है ना। माइनस चालीस पे हमारे क्या होते हैं, सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों इक्वल होते हैं, ठीक है ना। हाँ, तो इतना चीज आपको याद रखना है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन केल्विन स्केल पर माइनस चालीस फ़ारेनहाइट की माप करता है, ठीक है ना। अब आपको क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है इस फार्मूले का यूज करके, आप यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे क्या बोला है, <coughs> निम्न में से कौन केल्विन, ठीक है ना, कौन केल्विन है जो केल्विन स्केल, यानी कि बात किसकी हुई यहाँ पे, के की बात हुई ना, केल्विन माइनस चालीस फ़ारेनहाइट यानी कि एफ, ठीक है ना, की माप करता है। रिलेशन किसके किसके बीच आया यहाँ पे, के और एफ के बीच में रिलेशन पूछा जा रहा है। तो आपको क्या करना है, के और एफ को लेना है, एफ माइनस बत्तीस बटे नौ, के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे फाइव। क्या लेना है आपको, आपको लेना है यहाँ पे के माइनस बत्तीस बटे फाइव, ठीक है ना, यहाँ पे के माइनस दो सौ बत्तीस बटे नौ, ठीक है ना। क्या लेना है यहाँ पे, के माइनस, ठीक है ना, यहाँ पे आपको लेना है के माइनस दो सौ बत्तीस बटे नौ होता है, ठीक है ना। उसके बाद हम बात कर रहे हैं एफ की, तो एफ माइनस क्या होता है, एक सेकेंड, ठीक है ना, थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, ठीक है ना, यहाँ पे हम उल्टा लिख गए, एफ माइनस बत्तीस बटे नौ होता है, ठीक है ना। उसके बाद क्या होता है यहाँ पे इक्वल करके के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे फाइव, ये हमारा इस रिलेशन का यूज करना है, ठीक है ना। जो हमें क्या है कि ये जो रिलेशन आता है हमें कैसे यूज करना होता है कि हमें इसको यूज करना होता है कि अगर सी और के में रिलेशन पूछा है तो इनको यूज करेंगे, एफ और सी में पूछा इन्हें यूज करेंगे, एफ और आर में पूछा है तो इन्हें यूज करेंगे, मतलब दो चीज देता है हम उन्हीं का यूज करते हैं, ठीक है ना। एफ माइनस बत्तीस बटे नौ, के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे फाइव, इसका हमें यूज करना है। अब देखिए एफ की वैल्यू क्या दी गई है, माइनस चालीस, ठीक है ना। तो एफ की जगह हम क्या करेंगे, माइनस चालीस रख लेंगे, बत्तीस बटे नौ। उसके बाद हमें क्या करना है कि के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे फाइव, ठीक है ना। उसके बाद अब हम क्या करते हैं कि इस नाइन का, इसे हम क्या करते हैं, इसे हम लोग अगर जोड़ेंगे, माइनस माइनस हमारा क्या होता है, माइनस माइनस हमारा क्या होता है कि प्लस होता है, ठीक है ना। तो माइनस माइनस अगर इसे प्लस करेंगे तो हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, दो बहत्तर बटे नौ, ठीक है ना। आगे हमारा क्या आ जाएगा, के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे फाइव, ठीक है ना। इतना समझ में आया ना सभी को। उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे हम लोग जो देखते हैं कि नौ से ये डिवाइड हो रहा है आठ बार, ठीक है ना, आठ बार। अब इसका मल्टीप्लाई इधर कराएंगे तो कितना आया, माइनस का चालीस आया, इक्वल टू यहाँ पे क्या होगा, इक्वल टू क्या होगा, के माइनस दो सौ तिहत्तर, कितना होगा, के माइनस दो सौ तिहत्तर, ठीक है ना। तो अब हमें क्या करना है अब हमें क्या करना है कि के को दो सौ तिहत्तर को हम इधर कर देंगे। क्या कर देंगे, दो सौ तिहत्तर को हम उधर की तरफ पक्षांतर कर देंगे। तो के इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा दो सौ तिहत्तर माइनस का चालीस। तो के इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा दो सौ तीस। क्या आ जाएगा हमारा यहाँ पे दो सौ तैंतीस आएगा। कितना आएगा, दो सौ तैंतीस आएगा, ठीक है ना, दो सौ तैंतीस, ठीक है ना, दो सौ तैंतीस केल्विन। ये हो जाएगा हम लोग का आंसर नंबर सी, ठीक है ना। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, सी होगा, ठीक है। हाँ, करेक्ट आंसर इसका होगा जो वो होगा हमारा सी। कैसे होगा आपने ये देख लिया, आपने रिलेशन यूज किया, फ़ारेनहाइट की वैल्यू दिया तो हमने रख दिया, के की वैल्यू हमारे सामने आ गई, ठीक है ना। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। आगे हमारा क्या है कि वह ताप जो फॉरेन या सेल्सियस पैमाने पर बराबर होता है। कौन सा, वह ताप जो फॉरेन या सेल्सियस पैमाने पर क्या करता है कि बराबर होता है, इसमें से हमें ज्ञात करना है। तो अभी हमने यहाँ पे आपको बताया कि माइनस चालीस, ये यहाँ पे जो बताया गया है माइनस चालीस में ये जो दोनों होते हैं सेल्सियस और फ़ारेनहाइट बराबर होते हैं, ठीक है ना। तो सेल्सियस हमारा क्या होता है, ठीक है ना, सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का हम लोग यहाँ पे फार्मूला लिख लेते हैं, ठीक है ना, एक बार देख लेते हैं कि सेल्सियस होता है सी अपान एफ, ठीक है ना। फ़ारेनहाइट हमारा क्या होता है कि एफ माइनस बत्तीस बटे नौ, ठीक है ना। अगर हम लोग इसे सेल्सियस की जगह पे रखते हैं, सी की जगह माइनस चालीस रख के देख लेते हैं, तो यहाँ पे हमने लिखा माइनस चालीस बटे five equal to F minus बत्तीस बटे नौ। तो इसका हम लोग तिर्यक गुणा कराते हैं तो इधर क्या हो जाएगा हमारा तीन सौ साठ हो जाएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा फाइव एफ माइनस का, इसमें फाइव का गुणा कराएंगे तो कितना होगा एक सौ साठ, कितना आएगा हमारा एक सौ साठ आएगा, ठीक है ना, एक सौ साठ, ठीक है। हम्म, तो एक सौ साठ में हम क्या करते हैं, अब हम क्या करते हैं इसको हम फाइव एफ के इक्वल करेंगे, इसको हम लोग इधर भेजेंगे तो ये जो एक सौ साठ तो प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का तीन सौ साठ रहेगा, क्योंकि हमने एक सौ साठ को इधर भेजा तो प्लस का हो गया, तीन सौ साठ हमारा इधर ही है, ठीक है ना, इधर सिर्फ बचा हमारा फाइव एफ, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, एक सौ साठ में हम लोग इसको घटा लेते हैं तीन सौ साठ को, तीन सौ साठ में हम लोग एक सौ साठ क्या करेंगे घटा लेंगे, ठीक है ना। तो हमारा क्या बचेगा यहाँ पे, यहाँ पे हमारा बचेगा, ठीक है ना, यहाँ पे हम लोग एक सौ साठ माइनस करते हैं तो हमारा कितना बचता है दो सौ। क्या बचेगा हमारा यहाँ पे दो सौ बचेगा, है ना, कितना बचेगा दो सौ। तो फाइव एफ इजक्वल टू कितना आएगा माइनस का दो सौ, क्योंकि माइनस की वैल्यू बड़ी है। फिर हम क्या करेंगे F is equal to minus दो सौ अपान फाइव, ठीक है ना। तो यहाँ से एफ की वैल्यू क्या आएगी कि माइनस का चालीस, क्या आएगी एफ की वैल्यू? माइनस चालीस। देखो यहाँ पे हमने सी का क्या लिया, माइनस चालीस लिया हमने, और हमने इस फार्मूले पे रख के जो रिलेशन होता है दोनों का उस पे रख के सॉल्व किया तो एफ भी हमारा माइनस चालीस आया। इसका मतलब क्या होता है, अगर हम एफ माइनस चालीस रखें तो सी माइनस चालीस आएगा, सी माइनस चालीस रखें तो एफ माइनस चालीस आएगा, यानी कि ये दोनों माइनस चालीस पे क्या होते हैं, दोनों सेम होते हैं। माइनस चालीस सेंटीग्रेड और माइनस चालीस फ़ारेनहाइट दोनों सेम होते हैं, ठीक है ना, समझ में आया ना। यहाँ पे क्या था कि ये जो 200 था ये माइनस पे था तो माइनस का 40 ही आएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारा कौन सा आंसर, डी नंबर यहाँ पे सही होगा, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे है एक ट्रांसफार्मर के लिए कितने वोल्टेज आपूर्ति की आवश्यकता होती है। एक ट्रांसफार्मर के लिए कितने वोल्टेज की क्या होती है, आपूर्ति की आवश्यकता होती है, ठीक है। क्या है कि हमारा एक ट्रांसफार्मर है तो उसको कितने वोल्ट की आपूर्ति करना पड़ेगा, सभी लोग बताएँगे कि उसे हमें 230 वोल्ट की आपूर्ति करना पड़ेगा, ठीक है ना। कितने की, 230 वोल्ट की आपूर्ति करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इस जगह पे क्या करते हैं, इसकी जगह पे हम लोग यूज करते हैं, एक हमारा होता है, ठीक है ना, कि हमारा यहाँ पे एक होता है कि स्टेप डाउन, ठीक है ना, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। क्या होता है यहाँ पे, step down, step down transformer, और एक होता है हमारा स्टेप अप ट्रांसफार्मर। क्या होता है कि स्टेप अप ट्रांसफार्मर। ये हमारे क्या होते हैं, ये हमारे दो ट्रांसफार्मर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या यूज करते हैं, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, अगर 230 से अगर ज्यादा वोल्टेज आ रहा है तो उसे 230 की आपूर्ति करना है तो 230 ही भेजेगा, ठीक है ना। जो ज्यादा वोल्टेज है उसे कम करके 230 ही भेजता है। और जो स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है वो क्या करता है कि अगर 230 से कम है तो वो 230 बना के उसे भेजता है, ठीक है ना। स्टेप डाउन का मतलब होता है ये वैल्यू को कम करता है, यानी वोल्ट को कम करता है। अप का मतलब है ये वोल्ट को ज्यादा करता है, यानी कि बढ़ाता है, ठीक है ना। तो ये हमारे दो ट्रांसफार्मर होते हैं, ठीक है। हम्म, तो यहाँ पे 230 वोल्ट होगा। आगे बात करते हैं कि स्ट्रेट पोलैरिटी में धारा का प्रवाह किस ओर होता है, है ना। स्ट्रेट पोलैरिटी जो होती है उसमें धारा का प्रवाह किस ओर होता है, कि इलेक्ट्रोड से बॉडी की ओर होता है, कि जॉब से इलेक्ट्रोड की ओर होता है, कि इलेक्ट्रोड से जॉब की ओर होता है, या इनमें से कोई नहीं। सभी लोग कमेंट करके बताएँगे कि इनमें से कौन सा आंसर सही होगा, ठीक है ना, इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। तो हमारा यहाँ पे सही आंसर क्या होगा कि जॉब से इलेक्ट्रोड की ओर। क्यों? क्योंकि जो हमारा स्ट्रेट पोलैरिटी होता है, बात करें अगर स्ट्रेट पोलैरिटी की, स्ट्रेट पोलैरिटी में हमारा क्या होता है कि जो हमारा जॉब होता है यानी कि कार्यखंड, कार्यखंड जो होता है, जॉब जो होता है हमारा कार्यखंड होता है जो, वो पॉजिटिव होता है, और जो हमारा इलेक्ट्रोड होता है, ठीक है ना, जो हमारा इलेक्ट्रोड होता है ये क्या होता है, निगेटिव होता है, ठीक है। क्या होता है हमारा इलेक्ट्रोड हमारा निगेटिव होता है। तो यहाँ पे होता क्या है कि जो हमारी स्ट्रेट पोलैरिटी में धारा जो होती है वो हमेशा प्लस से माइनस की तरफ बहती है। तो प्लस से माइनस अगर बहेगी तो भाई वो जॉब से यानी कि कार्यखंड में पॉजिटिव है तो जॉब से इलेक्ट्रोड की ओर जाएगी, ठीक है ना, किधर जाएगी, जॉब से इलेक्ट्रोड की ओर। अगर यहाँ पे बोलता है कि रिवर्स, ठीक है ना, रिवर्स स्ट्रेट पोलैरिटी, क्या बोलता है, रिवर्स स्ट्रेट पोलैरिटी, ठीक है ना। अगर बात करते हैं रिवर्स स्ट्रेट पोलैरिटी की तो इसका जस्ट अपोजिट होता है। क्या होता है कि यहाँ पे जो कार्यखंड होगा यानी कि जो जॉब होगा ये क्या होगा, निगेटिव होगा, और जो हमारा इलेक्ट्रोड होगा ये पॉजिटिव होगा। तो यहाँ पे जो धारा बहेगी वो किधर बहेगी, इलेक्ट्रोड से बॉडी की ओर, यानी कि इलेक्ट्रोड से जॉब की ओर बहेगी, ठीक है ना। हाँ, ये चीज यहाँ पे होता है कि रिवर्स स्ट्रेट पोलैरिटी क्या करती है, जॉब से क्या होता है कि इधर बहेगी, यानी कि इलेक्ट्रोड से जॉब की ओर, प्लस से माइनस की ओर, ठीक है। इतना कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है कि रिवर्स पोलैरिटी क्या होती है कि प्लस से माइनस की ओर बहती है, ठीक है ना, प्लस से माइनस की ओर, ठीक है। समझ में आया इतना, सभी को समझ में आया? कमेंट करके बताएंगे कि इतना समझ में आ रहा है कि नहीं, ठीक है ना। सभी लोग जितने लोग जुड़े हुए हैं कमेंट करके बताएंगे नहीं क्लास कैसी लग रही है, ठीक है ना, मजा आ रहा है कि नहीं, ठीक है। इसी तरह बिल्कुल थ्योरी को उड़ाया जाता है जो हमारा बैच चल रहा है, ठीक है। ये क्या है, ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर दस, ठीक है। हम लोग आते हैं अपना जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वेल्डिंग मशीन में किस मशीन को एसी तथा डीसी में वेल्डिंग करने के लिए प्रयोग किया जाता है। भाई ये आपके सामने ऑप्शन है, आप लोग जल्दी से यहाँ पे जवाब दीजिए कि क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे हमारा क्या होता है, सभी लोग, हाँ चंदन कुमार भाई यस सर, हाँ ठीक है, रोज जुड़ने की कोशिश करेंगे। आपको एमसीक्यू तो कहीं भी मिल जाएगा, लेकिन उसका एक्सप्लेनेशन ज्यादा जरूरी होता है कि ऐसा हुआ क्यों, ठीक है ना। हाँ तो उसके लिए आपको यहाँ पे जुड़ना चाहिए इस क्लास पे, ठीक है। हम्म, यहाँ पे ये हमारा कौन सा आंसर सही होगा कि वेल्डिंग, वेल्डिंग रेक्टिफायर, क्या सही होगा, वेल्डिंग रेक्टिफायर, ठीक है। तो जो वेल्डिंग रेक्टिफायर होता है इसका यूज हम क्या करते हैं, एसी तथा डीसी वेल्डिंग करने के लिए करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा जो ये वेल्डिंग रेक्टिफायर होता है ये क्या होता है, एक तरह से कि छोटा सा क्या होता है, छोटा इन्वर्टर मशीन होती है ना, क्या होती है, छोटी इन्वर्टर मशीन होती है, ठीक है ना। ग्यारह डी, आप किसकी बात कर रहे हैं भाई, ग्यारह डी, नाइस लेक्चर सर, केम आर्मी भाई, ये गेरा डी मतलब क्या होता है भाई, समझ में नहीं आ रहा, थोड़ा साफ स्वच्छ लिखेंगे तो मजा आएगा, ठीक है। वेल्डिंग रेक्टिफायर का मतलब क्या होता है? वेल्डिंग रेक्टिफायर क्या होता है कि एक छोटा, जिसको हम बोलते हैं कि इन्वर्टर होता है, छोटा इन्वर्टर वेल्डिंग मशीन होती है। क्या होती है कि छोटी इन्वर्टर वेल्डिंग मशीन होती है, छोटी इन्वर्टर वेल्डिंग मशीन है ना, छोटी इन्वर्टर वेल्डिंग मशीन होती है। तो ये क्या करती है, ये क्या करती है कि एसी को डीसी में बदलता है। किसमें करता है कि एसी को डीसी में बदलता है, एसी को डीसी में बदल देता है, है ना, एसी को डीसी में बदल देता है। तो हमें क्या है कि वेल्डिंग रेक्टिफायर का यूज किया जाता है एसी तथा डीसी वेल्डिंग करने के लिए, ठीक है ना, क्योंकि अगर एसी है तो डीसी में चेंज कर देगा, डीसी है तो कोई बात ही नहीं, ठीक है, हम्म, ठीक है ना। तो ये चीज होता है हमारा, इसका आंसर हो गया वेल्डिंग रेक्टिफायर, ठीक है ना। आगे हम लोग बात करते हैं वेल्डिंग सेट का प्रकार। वेल्डिंग सेट का प्रकार क्या होता है, ठीक है, वेल्डिंग सेट कितने प्रकार का होता है, ये आपके सामने एक आंसर है। इसमें से आपको सभी लोग जल्दी इस कमेंट में बताएंगे कि नहीं क्या आंसर कौन सा सही होगा, ठीक है ना। इसमें से जो हमारा सही होगा वो हमारा होगा उपरोक्त सभी, क्योंकि वेल्डिंग सेट जो होता है वो हमारा एसी वेल्डिंग ट्रांसफर भी, ट्रांसफार्मर भी होता है, डीसी जनरेटर भी होता है, है ना। और ये देखिए एसी और डीसी रेक्टिफायर जो हमने अभी पीछे देख लिया कि किस वेल्डिंग रेक्टिफायर का एसी व डीसी वेल्डिंग करने के लिए किया जाता है। तो एक तो ये हो गया कि हमारा एसी और डीसी, वही चीज यहाँ पे है कि एसी तथा डीसी रेक्टिफायर, ठीक है ना, हम्म, ठीक है ना, डी नंबर ये सभी होते हैं, ठीक है, हम्म। आगे हम लोग देखते हैं, आगे ट्रांसफार्मर में वेल्ड नहीं कर सकते हैं भाई, ट्रांसफार्मर से किसे वेल्ड नहीं किया जा सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। सभी लोग जल्दी से आंसर देंगे इसका भी। क्वेश्चन नंबर तेरह, अभी हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चन है, अभी हमारे पास और भी क्वेश्चन है जिन्हें जल्दी से देखना है। जो क्वेश्चन एक्सप्लेन करने लायक होगा उसमें आप बेहतरीन ढंग का, ढंग का एक्सप्लेनेशन किया जाएगा, जिसमें आप लोगों को मजा आ जाएगी, ठीक है ना, बिल्कुल समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। और इसका पीडीएफ आपको ऐप पे मिल जाएगा, ठीक है, सभी लोग ऐप डाउनलोड करेंगे। जो हमारा ऐप है क्या है कि Career Update By Engineer, जो यूट्यूब का नाम है वही एप्लीकेशन का भी नाम है। सभी लोग डाउनलोड करके पीडीएफ सेक्शन में जाएंगे, आपको यहाँ पे welder एमसीक्यू का पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारा क्या है कि ट्रांसफार्मर से वेल्ड नहीं कर सकते हैं, तो किसे वेल्ड नहीं कर सकते हैं कि कॉपर तथा एल्यूमिनियम को हम लोग वेल्ड नहीं कर सकते हैं, है ना, ठीक है। बारह बी अच्छा आप आंसर दे रहे हैं क्या बारह बी? यहाँ पे सभी होते हैं, उपरोक्त तो सभी, बारह का डी होगा, ठीक है, बारह का डी होगा। सभी ट्रांसफार्मर से वेल्ड नहीं कर सकते हैं, ट्रांसफार्मर से वेल्ड क्या नहीं कर सकते, कॉपर तथा एल्यूमिनियम। क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि क्या होता है कि जो ये क्या होता है कि ट्रांसफार्मर से ट्रांसफार्मर से अलौह धातु, अलौह धातु नहीं वेल्ड की जा सकती, अलौह धातु नहीं वेल्ड की जाती है। क्या? अलौह धातु नहीं वेल्ड की जाती है, ठीक है ना। लौह धातु ही वेल्ड की जाएगी ट्रांसफार्मर से, अलौह धातु नहीं वेल्ड की जाएगी, ठीक है ना, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि क्या होता है, एल्यूमिनियम जो होता है, अगर एल्यूमिनियम को हम लोग गर्म करते हैं तो बहुत ज्यादा क्या होता है, नाजुक होता है, बहुत ज्यादा मुलायम धातु होती है, जो कि क्या होती है कि ये इसे ट्रांसफार्मर से वेल्डिंग करते वक्त बहुत संभाल के वेल्डिंग करना पड़ता है, इसलिए क्या करते हैं हम लोग इसका उपयोग नहीं करते हैं, क्योंकि ज़्यादा अगर गर्म कर दिया जाता है वेल्डिंग के समय, क्योंकि वेल्डिंग जब हम लोग करते हैं तो कोई भी धातु वो गर्म होती है, तो ये क्या है, एल्यूमिनियम टूट जाता है, ठीक है ना। Cast iron, stainless steel, mild steel, इन सब में क्या है कि हम वेल्डिंग कर सकते हैं, लेकिन इसमें हम लोग वेल्डिंग नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये बहुत कमजोर होता है और ये क्या होता है कि ये टूट जाता है। और अगर देखें यहाँ पे दूसरा पॉइंट क्या होता है, दूसरा पॉइंट तो हो गया कि ये कमजोर होता है, टूट जाता है ना। ये क्या होता है कि कमजोर होता है, टूट सकता है ना। क्या होता है, टूट सकता है, यानी कि टूट सकता है क्या, ये टूट ही जाता है, ठीक है ना। उसके बाद क्या है कि ये अपना जो इसका कलर होता है एल्यूमिनियम का, इसको जब बिल्कुल पिघलने के तापमान पर गर्म करते हैं तब ये अपना कलर बदलता है। कब बदलता है कि जब इसको हम बिल्कुल पिघलने के तापमान पर गर्म, क्या है कि पिघलने के, कि पिघलने के तापमान पर, ठीक है ना, पिघलने के तापमान पर अपना रंग बदलता है ना, ठीक है ना। इसलिए क्या करते हैं कि इसे हम लोग नहीं वेल्ड कर सकते हैं ट्रांसफार्मर से। लोहे की जो धातु होती है इन्हें गर्म कर दो, लाल भी हो जाती है लेकिन पिघलती नहीं है। अगर इसको गर्म किए तो ये पिघल जाती है, तो वेल्डिंग हम लोगों को करने में दिक्कत होती है, ठीक है ना। हाँ, आगे हम लोग देखते हैं कि नीचे दिए गए संकेत इनमें से किसके संकेत को प्रदर्शित करता है। ये जो हमारा संकेत है, तो ये यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं किस संकेत को प्रदर्शित करता है, सभी लोग जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। क्या है कि ये जो हमारा संकेत है ये हमारा सिंगल वी बट जोड़ है। क्या है, सिंगल वी बट जोड़ है, क्योंकि यहाँ पे सिंगल वी बनना है ना। जैसे मान लीजिए अगर कोई जॉब है तो अगर इसे हमें ऐसे ज्वाइंट करना है तो ये होता है हमारा सिंगल, अगर मान लीजिए कि कोई हमारा जॉब है जिसमें हमें इस तरह से भी जोड़ करना है ये, तो ये हमारा क्या हो जाता है, ये हो जाता है हमारा डबल। क्या हो जाता है, डबल। समझ में आ रहा है ना सभी को कि ये क्या होता है, ये हमारा सिंगल भी है, अगर इसी पे नीचे बना दिया जाता है एक जोड़ और, तो वो हो जाता है हमारा डबल, है ना, वो क्या हो जाता है हमारा कि डबल जोड़ हो जाता है, ठीक है। हम्म इसी तरह हमारा यू का भी होता है, अगर सिंगल इस तरह से है तो सिंगल यू बट जोड़ होगा, अगर नीचे भी कोई धातु जोड़ दी जा रही है, इस तरह से कोई धातु जोड़ी जा रही है तो डबल यू जोड़ हो जाता है, है ना। तो यही चीजें होती हैं भाई। चौदह चौदह का ए नंबर, हाँ चौदह का ए नंबर सही है, ठीक है, हाँ ठीक है ना। तो ये चीज यहाँ पे क्या होता है कि सही है, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं वेल्डिंग संकेत के कुल कितने तत्व होते हैं। भाई वेल्डिंग संकेत के कुल कितने तत्व होते हैं, वेल्डिंग संकेत के कुल सात तत्व होते हैं। अगर यहाँ पे देखें, कुछ हम लिखने की कोशिश कर रहे हैं कि एक संकेतात्मक, एक होता है संकेतात्मक तत्व, क्या होता है, एक हमारा होता है संकेतात्मक तत्व, एक होता है हमारा तीर का निशान, एक होता है हमारा तीर का निशान, ठीक है, एक होता है हमारा, जैसे कि बात करें कि आगे का भाग, यानी कि आगे का भाग को हम लोग क्या बोल सकते हैं कि आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है ना, बुक में बुक की लैंग्वेज से मिल जाएगा, आपको समझाने की कोशिश की जा रही है। आगे भाग में वेल्ड है ना, आगे भाग का वेल्ड हो गया, उसके बाद हो गया हमारा पिछला भाग, है ना, उसके बाद हो गया हमारा फिनिश, फिनिशिंग, है ना, फिनिशिंग हो गया। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं जैसे कि, और हम लोग बात करते हैं फिनिशिंग हो गया, और हमारे दो होते हैं जो हमारे सात प्रकार के होते हैं टू टोटल, ठीक है ना, आपको बुक में मिल जाएंगे, ठीक है ना। यहाँ पे हमारा होता है एक संकेतात्मक तत्व होता है, तीर का होता है, आगे भाग का वेल्ड होता है, पीछे भाग का फिनिशिंग होता है। एक होता है हमारा कि जिसे हम लोग बोलते हैं बीम करके, ठीक है ना, ठीक है ना, बीम, बीम तत्व भी बोलते हैं जिसे हम, ठीक है ना, ऐसा कुछ शब्द होता है जिसे आप लोग देख लेंगे, बुक में मिल जाएगा। एक हमारा और होता है, ठीक है ना, जो इस वक्त थोड़ा सा याद नहीं आ रहा है, एक चीज और होती है, एक हमारा और होता है जो अगर हमें आगे याद आता है तो हम इसको बता देंगे, ठीक है ना। तो ये सात चीजें होती हैं, छह चीजें यहाँ पे लिख दिया गया है, सात तरह के होते हैं, ठीक है ना, सात तत्व होते हैं। एक हमारा और होता है, एक हमारा, ठीक है ना, उसे चलो देख लिया जाएगा। यहाँ पे है कि अगला क्वेश्चन जो है, अगले क्वेश्चन पे हम लोग बढ़ते हैं सोलह नंबर पे, कि चौकोर बट जोड़ को दिखाने के प्रयोग में आने वाला वेल्डिंग प्रतीक कौन सा है। अगर हमें चौकोर बट जोड़ को दिखाना है तो कौन सा हमें आएगा, कौन सा यहाँ पे हमें सिंबल प्रयोग किया जाएगा। आंसर में जल्दी से बताएंगे सभी लोग कि कौन सा जोड़ यूज किया जाएगा, ठीक है।
तो चौकोर बट जोड़ को दिखाने के प्रयोग में आने वाला जो होता है वो हमारा ये सिंबल होता है। ये सिंबल हमारा क्या होता है, चौकोर। ये हमारा होता है ट्रायंगल के लिए, ये होता है हमारा गोल के लिए होता है, हमारा चपटे के लिए। तो इस तरह से हमारा होता है। तो अभी जो हमारा टॉपिक है, अभी हमारा इस पे पूछा है, तो हम इसके बारे में बात कर लेते हैं कि क्या है कि ये होता है हमारा चौकोर बट को, ठीक है ना। हम्म, चौकोर बट को ज्वाइन करने में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोजन गैस का गुण क्या होता है। हाइड्रोजन गैस का गुण क्या होता है, सभी लोग जल्दी से कमेंट करके बताएंगे कि हाइड्रोजन गैस का गुण क्या होता है, ठीक है ना। हाइड्रोजन गैस का गुण क्या होता है, सभी लोग जल्दी से कमेंट करके बताएंगे क्या होता है, ठीक है ना। हाइड्रोजन गैस का जो गुण जो होता है वो सभी होता है कि वो रंगहीन भी होती है, स्वादहीन भी होती है, गंधहीन भी होती है, और क्या होता है कि ये जल में घुलनशील भी होती है, जल में घुलनशील होती है। क्या होती है कि जल में घुलनशील होती है, ठीक है ना। क्यों, और क्या होता है कि अगर हाइड्रोजन की बात करें तो इसे हम बोलते हैं H2, ये पानी में घुल जाता है, ठीक है ना। और किसी भी तत्व के साथ आसानी से मिल जाता है, क्योंकि हाइड्रोजन हमारा बहुत सीधा होता है। कोई भी आता है इससे अगर बोलेगा कि भैया हमें एक अपना दे दो तो ये दे देगा, भैया ले जाओ, बहुत ही सीधा होता है, किसी से झगड़ा नहीं करता है ना। जैसे कुछ लोग होते हैं, हाँ, कि सत्रह का डी नंबर, ठीक है, हाँ, यही आर्मी भाई हैं जो सही से रिप्लाई दे रहे हैं, बाकी लोग तो शांति से बैठे हुए हैं, ठीक है ना। हाँ, आर्मी भाई को धन्यवाद कि बराबर क्लास के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है ना। आपको कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे कि नहीं किस तरह से होता है, ठीक है ना। हाइड्रोजन जो होता है बिल्कुल सीधा होता है, जैसे कुछ लोग होते हैं ना कि बहुत सीधे होते हैं, कोई भी आता है मार के चला जाता है भैया, है ना। तो वही चीज इसके साथ भी होती है केमिस्ट्री के अंदर, ठीक है ना। एसिटिलीन गैस में पानी को, पानी की वाष्प को अलग करने के लिए निम्न मटेरियल का प्रयोग करते हैं। कौन से मटेरियल का प्रयोग करते हैं भाई? हाँ, किस मटेरियल का ये प्रयोग करते हैं? पानी को जो एसिटिलीन, जो हमारी ये जो गैस की बात कर रहा है, एसिटिलीन गैस से पानी अगर गलती से मिक्स हो जाता है तो कौन सा हमारा ऐसा मटेरियल है जो क्या करता है कि इसे वाष्पित करता है, यानी कि हटाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो हमारा होगा फ्यूमिक स्टोन। यानी कि अगर एसिटिलीन गैस है, अगर एसिटिलीन गैस किसी उपकरण में भरी हुई है, सिलेंडर में है, अगर उसमें वाष्प मिल जाता है तो अगर हम क्या करते हैं कि फ्यूमिक स्टोन के जो टुकड़े होते हैं, क्या होते हैं, फ्यूमिक स्टोन के टुकड़े, फ्यूमिक स्टोन के टुकड़े जो होते हैं, इन्हें हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग डाल देते हैं, तो ये क्या करते हैं, जल को वाष्पित कर देते हैं ना, जल को क्या कर देते हैं, वाष्पित कर देते हैं, जल को वाष्पित कर देते हैं यानी कि सोख लेते हैं, ठीक है। हाँ तो ये चीज हो जाएगा यहाँ से, ठीक है ना। अठारह का ए नंबर, ठीक है, हाँ बहुत सही, अठारह का ए नंबर। आगे हम लोग देखते हैं वायु में निम्न में से किस गैस की मात्रा अधिक होती है। भाई वायु में से किस गैस की मात्रा अधिक होती है, वायु में किस गैस की मात्रा है, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आ गया है, बहुत ही सिंपल है, सभी लोग बता लेंगे किस गैस की मात्रा अधिक होती है कि भाई यहाँ नाइट्रोजन की। ये क्या होता है हमारा अठहत्तर परसेंट के आसपास होता है, ऑक्सीजन उससे कम होता है, ये इक्कीस होता है, आर्गन तो हमारा और भी कम होता है, ये पॉइंट नाइन फोर करके कुछ होता है। इसकी बात करें तो ये हमारा और भी कम होता है नियान, है ना। तो एक सीरियल से ही सीक्वेंस में है इसके ऑप्शन, ठीक है ना, कि 19 नंबर में क्या है, वायु में निम्न में से गैस की मात्रा नाइट्रोजन की ज्यादा होती, फिर ऑक्सीजन, फिर आर्गन और फिर नियान, ठीक है। हम्म। आगे जो 20 नंबर हमारा क्वेश्चन है, ऑक्सीजन का परमाणु भार कितना होता है। ऑक्सीजन का परमाणु भार हमारा कितना होता है, ऑक्सीजन का परमाणु भार क्रम 16 होता है। और इसका परमाणु क्रमांक की अगर बात करें तो इसका परमाणु क्रमांक जो होता है, परमाणु क्रमांक ऑक्सीजन का हमारा 8 होता है। क्या होता है, परमाणु क्रमांक आठ होता है। और परमाणु भार क्या होता है, परमाणु भार जो होता है, परमाणु भार हमारा 16 होता है, ठीक है ना। तो ये दो चीजें ऑक्सीजन के अंदर आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। हम्म चंदन भाई बोल रहे हैं ए, ए किसका बोले हैं, नाइट्रोजन, ठीक है। हाँ चंदन भाई बहुत देर से आए, उन्नीस का ए, बीस का भी भाई बता दो क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ कि जो ये हमारा है कि ये जो, ठीक है ना, तो ये हमारे क्या है बीस क्वेश्चन जो थे, हम लोगों ने बीस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है, ठीक है ना। आप लोगों को मालूम भी नहीं पड़ा होगा कितना जल्दी हम लोग सॉल्व कर लिए, ठीक है ना। हाँ चंदन जी बोल रहे हैं डी, ठीक है ना। हाँ तो यहाँ से क्या है कि हमारे बीस क्वेश्चन जो है हमने आज यहाँ पे सॉल्व कर लिए हैं, ठीक है ना। किस क्लास के अंदर, जो हमारी क्या है कि ये जो हमारी क्लास थी welder एमसीक्यू की, ठीक है ना। welder एमसीक्यू का जो क्वेश्चन, जो आज हमारा पहला सेशन था, जो हमारी यहाँ पे पहली क्लास थी, इसके अंदर हम लोगों ने क्या किया कि 20 क्वेश्चन आज हमने कंप्लीट कर लिए। कितने क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन, ठीक है ना, 20 क्वेश्चन। इसी बेसिस पे 20 क्वेश्चन पर डे, यानी कि 20 से एक्स्ट्रा भी हो सकते हैं पर डे आपको एक जो है क्वेश्चन कराए जाएंगे और ये सेशन पर डे एक बजे लाइव होगा, ठीक है ना। तो आप लोग इसमें जुड़ने की कोशिश करेंगे और अपने जो भी नॉलेज है उसको बढ़ाने की कोशिश करेंगे और जो भी क्वेश्चन है उनका कॉन्सेप्ट क्लियर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। और जो लोग मतलब सही ढंग से मतलब बिल्कुल मास्टर कोर्स, यानी कि अपने जो ट्रेड है उस पर बिल्कुल मास्टर बनना चाहते हैं, यानी कि बिल्कुल हर एक चीज तैयार करना चाहते हैं, वो भी क्या कोई भी वनडे एग्जाम हो, यानी कि ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, यानी कि ऑल वनडे एग्जाम के लिए, तो वो लोग यहाँ पे थ्योरी का बैच ज्वाइन कर सकते हैं। एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, वहाँ पे आपको welder थ्योरी का कोर्स चल रहा है, मिल जाएगा, जो हमारा छः फरवरी से चल रहा है, जिसमें अभी हम, अभी हमारा पहला चैप्टर ही हुआ है। आज से हमारा उसमें दूसरा जो चैप्टर है स्टार्ट होने जा रहा है, ठीक है। हम्म, तो ये चीज़ है। तो हम लोग चलिए अब मिलते हैं अगले सेशन में, जो हमारी क्लास नंबर दो होगी। कल एक बजे आपसे फिर से मुलाकात होती है कुछ नए क्वेश्चन के साथ, ठीक है। उनको भी हम लोग इसी तरह से उड़ाएंगे जैसे आज हम लोगों ने क्वेश्चन को उड़ाया, और बिल्कुल इसी बेसिस पे हम लोग क्या करेंगे, कॉन्सेप्ट को समझते हुए चलेंगे, जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने कॉन्सेप्ट को क्लियर किया है, ठीक है ना। तो चलिए आज के सेशन में हम लोग इतना ही रखते हैं, मिलते हैं कल के सेशन में एक बजे। तो सभी लोग लाइव जुड़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। तो ठीक है, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है।